यंग लर्नर की पाच साला में आप सभी का सवागत है मैं सुरे सिर्वास्तो आप सभी को अविफादन करता हूँ भारत में अभी दो नए कोविड वैक्सीन की मंजूरी दे दिए और एक कोविड दवा है उसकी भी मंजूरी दे दिए तो आज हम इस ख्लास में जानेंगे जो कोविड वैक्सीन है इससे पहले कोविड दवा उसको भी मंजूरी दे दिए और कौन इसे मंजूरी रहता है एक जो द्वास Molenau unseen यहाईं 2 वंचीन है इसका अनमोधन कर दिया गया और मोल्न्म पिरवीर जो है यह एक एंटी वाइरल द्वाइन इसकी भी मन्जोरी में लेकिन तो इंटी वाइरल कोवी द्वा है इसका उपयोग you可以 आपात कालित स्तिति में ही किया जाएगा और इसका अनुमूदन जो देता है जो जारी करता है वो सेंटर्डल्रक्स स्टैंडर्ड कंट्रूर्ड और्गनाइज़ द्वारा जारी किया जाता है एमर्जेंसी यूज अथोराइजेशन के लिए जो स्विक्रित कोभी नाइन्टेन वैक्सीन है उसकी संख्या जो है बलकर अब आच हो गई है दो वैक्सीन के टिके आए हैं इससे पहले जो थे छे टिके को मंजूरी भी लेकिन अभी जो है इसकी स्थिति आत हो गई आई हम जानते हैं कौन कोई सिल्द भारत बायोटेक द्वारा जो वैक्सीन है जाइटस केडिला दौरा जेड़ वाई और रस्या दौर इस पुत्निक भी और अमेरिका दौरा माल्डर ना हो गई और अमेरिका दौरा थी जौन्सन और जौन्सन थी अब हम जानते हैं कार्भो वैक्सीन इसके बार बहारत में जो है इसको स्वधिसी रूप से विक्सित क किया गया आरबीडी प्रोटीन की सब यूनिट वैक्सीन इसका निर्मान अगर देखे तो हैडरा बाद में इस तित जो एक फ़र्म है बाइलोजिकल इए उसके द्वारा किया जा रहा है वहीं कोवो वैक्स जो है कोवीड वैक्सीन यह एक नैनो पारिकल वैक्सीन और इसका जो है पूने की जो सीरम इस्टिटूट ऑफ इंदिया उसके द्वारा किया वहीं जो कोविट दवा है यह एक प्रकार की इंटी वाइरल दवा और इसका निर्मार जो है भारत में तीरग कंपन्यों द्वारा किया जाएगा परन्तु आपको यह बता दें यह आपात कालिन इस प्रकार की किया जाएगा और इसका उपयोग जो है जो भी कोविट पेसेंट है उनके उपचार के लिए इस दवा का प्रियोग किया रहे और बातों को सीख लेते हैं आई जानते हैं सीडी एस सीओं द्रग स्टेंडर्ड कंट्रोल ओर्गनाइजेशन जो होती है यह स्वास सद्टें को देखते हैं तो इसका वीजन यह है कि भारत में गालता है उसकी रच्छा करना अगिपमीटे है iso जो होती है वो दवाओं का वी अनमोधन करती और clinical परिचन करती और दवाओं के लिए जो मानक होता है उसी भी तैयार करती है जीस में जो आयात की दवाएं होती उनकी गुलवत्ता को भी नीयंतर करती है आइस एक शूष्यो चैनल स्प्रॅट को सम्झतिए मिनिस्ट्यमिनष्ट ही होती है उसी कि अंत्राइब introduced लवह एक सिट द्रिवेज़न के नीच्छ जोती है कांट्रोलर जनलरत दर जो मेडिकल डिवाइस डीवीजन होता है डे द्रग इंस्पेक्टर आते है और पर द्रिवेज germs सब्सके अदर टेक्नीकल डाटा आसोसीट प्थ जर में हमाते हैं हैं प्धिन द्रक कंचोर्णरल जनरल है इसका हेड कौइर जो है वो 2 दिनलि में वहीं इसकी चोंड में एक है और इसके दो और जों स्क्राइद ऑृऌ हमृधार सब सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब हमनें तो एयर पोस्ट और एयर पोस्ट आफीस तीरह नहीं एहम्दाबाद चैन्नाइव पोर्थ हो गया फ्रोग्लाइब हैक्ना डेली एहर नाक्टाष नियुच्छ ऑंगाय है और फिर फ्रिस ओ से CDSCO के जो function है उसको हम समझेंगे तेखिए जो CDSCO है इसके कारेक क्या क्या है तो यह क्या करती है जो new drug होता है और उसकी clinical trial होता है उसको approval करती है वही रजेस्टेशन और registration और licensing का भी approval करती है और आपको बता दें यह licensing भी यह approve करती है और जो यह होती है तो drugs and cosmetic act and rule है उसमें amendment भी करने का कारे करती है और यह जो होती है न्यूड्रग जो होता है उसके और cosmetic होते हैं उसकी bearing भी करती है और यह grant test license और personal license कि एसको भी इसु करती है वहीं यह टेस्ट भी करती है निव ड्रग जो होता उसकी भी टेस्टिंग करती है उमीद कर रहा हूं आपको यह जो दो नए कोईड वैक्सीन है और एक जो कोईड गोली है इसके बारे में बेहस्त समझ में आएगो और साथ यह साथ आपने सीडी एस सब्सक्राइब करना न भूलिए जहीं जहीं